वेलकम तूदा कुमारती वेजगीस्टन मैं अपने चैनल मांब स्वाद करते हुआ राजनितिक चिंतन विचारा के विचे विचे विचेख जी एस मील तथा काल मास सवतंता तथा परचातंत्र पर जी एस मील के विचार जोन स्टुहार्ट मील 1863 अंतियातिक परतिवा साली अंग्रीज उपदारवादी दरसनिक था जिसका नाम था उप्योगी वाद के सिध्धान के साथ संबंद है राजनितिक सास्तर के अंतिरीत उसने अर्द सास्तर नीति सास्तर आदिछेतरों में भी महतपुण योगदान दिया मील के द्वारे लिखे गए गरंतों में लिबिटी अन लिबिटी परतिनीति सास्तर आदिछेतरों में प्रिपेश्टिव गवर्मेंट तथा उप्योगितावाद अंटिलिजीजम विसेश रूप से वर्चित है मिल मेथम द्वारा परतिपादिक उप्योगितावाद के दर्सन से परवावित था की राज्य को वही कारे करना चाहिए जिसमें अधिक्तम लोगों की अधिक्तम लाव सुथ पहुँचे उप्योगितावाद वादी दर्सन वस्तू टॉमस होक्स की दीन है जिसे बाद में डेविट खुलूम और फिर जर्मनी बेथम जेस मील जेस मील के पिता तथा जेस मील के विकासित विक्सित किया मील ने विटिस संधस के समुदाएं 1865-1868 के रूप में आर्लेंड में भूमी सुधार किर्शिको की सिती में सुधार महिलाव मतदिकार आदी मुद्दो का जोड़दा समतन किया मिल यतपि बेथम के सुकवादि सिधान प्योगितावाद के परभावित था किन्तु उसने इस इधान को जो का तो सुधार करके इसमें कुछ सोधन किये बेथम की इस मानिताव को अवस्विकार करता है कि सुको के मध्य केवल मंतर नात्मक अंतर होता है उसे सुको के गुनात्मक अंतर का पक्स लेते हुए कहा कि उच्च कोटी का सुखी मनुस्य का उद्देश होना चाहिए उसके सब्दों में एक असंतुष्ट मनुस्य से एक असंतुष्ट सुवर से अधिक सेसकर है असंतुष्ट रहकर भी सुक्रता जैसे पर्तभूत होना असुष्ट मुल्क से अधिक अच्छा है मिल ने उप्योगितावाद से मेशन सोधन करवेक्ति के महत्तव को उन इस्तापित किया अचेटन वर्क ने उसे बीस्वी स्तापदी का सर्वसिष्ट रथा सर्वधिक उदहार वेक्ति माना है मिल द्वारा परभावित किये गए उदारवादी वेक्तिवादी दर्सन को कलातांतर अमेरीका दर्सनीकी जोन्स होल्स ने अपने नियाए के सिध्धान के अंतरगत तक्त संगत आधार परदान किया परारम में मिल जैसे बेथक की तरह आर्थिक छेतर में राज्ये के हतसे की नीती का समस्तन किया इस परकार उसे उदारवादी होते हुए भी राज्ये के कल्यान कारी संस्ता माना था राज्ये के कार्यों का कार्यों में विस्तार का पक्स लिया अंत मील को उदारवाद वे समाजवाद के मध्धे की कड़ी माना जाता है उसे राजनीतिक छेत्र में सब्धानिक तथा परते नीती सासन का समथन किया उदारवादी के रूप में मील ने वैक्ति की सुतंता का खुल कर समथन किया किन्तू वे परतिबंद रहित सुतंता का पक्सधर नहीं है वे वैक्ति की सुतंता के रक्सा हितू राज्य के हत्यसेप का पक्सधर है वे आर्थिक छेत्र में लोगों को एक अधिकार को सुविकार नहीं करता उसके अनुसार ऐसी सिती में राजा को तक्त स्थत करहकर विसार निर्धन वर्ग के कल्यान के लिए सकारातक भूमी निमनी चाहिए सुतंता की अवधारना मील ने अपनी किर्थी सुतंता ओन लिबिटी में सुतंता संबंदी विचार पसुत किये मील के समय में राजे का कारे छेत्र विस्त होकर चुका था तथा सरकार जनहित के नाम पर वैक्ति के जीवन के परतेक छेत्र में विन्योजित करने वाले कानून बनाने लगी थी राजे द्वारा वैक्ति के सुतंता महतिसेप होने से उसे ये भै हो गया कि बहुमत का लोग पिये सासन भी कहीं निर्कु सासन की भाती सवेशा चारी ना हो जाए अन्तुसे वैक्तिकत स्वतंता में राजे द्वारा हतिसेप का विरोद किया उसके अनुसार जनता के सासन के नाम पर बहुमत द्वारा अल्पमत पर मनचाहे परतिबंद लगाना तथा जन्मत के नाम पर अनुसूचित कानून को थोपना सर्वथा अवचिनिये है इस परक अल्य किस्ता मेली को तरव कि से वाइन के अनुसार मीन का विकतिक्त स्वतंता का समत्थन जोगतावादी समत्थन से कुछ अधिक है जनी ले वैक्तिक किस स्वतंता में राजनितिक हत्सेप की तरह हवंच निये समाजिक हत्षेप का भी विरोत किया समाजिक निर्कुस्ता कई बार राजनीतिक उत्पीडिन से अधिक दुखदाई होती है समाज का रूडिवादी वहवार वैक्ति के सुतंता में बाधा डाल सता है जब भी कुछ लोग अपना जीवन गैर पर्मप्रावाद तरीकों से जीना चाहते है तब उन्हें समाजिक विरोत व्यालोचना का सम्मान करना पड़ता है अन्त सुतंता विचारों में उनकी अभी वैक्ति में आने वाली बाधाओ को हटाना वसक है इस परकास वतंता को पर्चलित विचारों को वे पर्मप्राव से भी सुरक्सा मिली है A.D. लिंड से के सब्दों में मिल के अनुसार वैक्ति अपने सरी तथमान सिक का स्वामी है अन्त उसे अपने संबन में भून सुतंता होनी चाहिए इस छेतर में समाज वे राज्य को वैक्ति के आचरन पर कोई पर्तिबत नहीं लगाना चाहिए इस परकार मिल के सुतंता का एक ही लगसे है वेक्ति के आत्मा विकास का लगसे वेक्ति अपने वेक्तिट तत्व का विकास करने है तू सुतंतर है परंतु मील यह भी सुईकार करता है कि मानव जाती किसी भी संकट की सुतनता में केवल एक या धार एक परहत्य से कर सत्ती है और वह है आत्मारक्सा व्यक्ति को अपनी च्छानुसार अपने हीत की पुर्ती करने की छूट है परसत वे है दूसरों की इनी हीतों की पुर्ती में बाधा न डाले वैक्ति पर राज्य सत्ती का नय संगत परयोग के वल उसे दूसरी को हनी पोचाने से रोगने के लिए ही किया जाना चाहिए सुतनता के परकार मील के अनुसरदा सुतनता तीन परकार की होती है विचारक तथा भी वैक्ति की सुतनता मील के अनुसर समाज और राच्चे को वैक्ति की वैक्ति की वैक्ति की सुतनता पर प्रतिमन लगाने का कोई दिकार नहीं है किसी भी वैक्ति को किसी भी परकार के विचार वैक्ति करने की सुतनता होनी चाहिए चाहे उसे समाज में रहने वाले बहुत संगलक लोगों की विचार धारा के अनुकूल हो या परतिकूल किसी भी मत का दमन करना स्वर्था अनुचित है चाहे वे सत्ते हो मिध्या हो या आसिक रूप से सत्ते हो परमपरास पर विरोधी मतों के टकराव के बिना सत्ते तथा मिर्था की परक संभव नहीं है कोई बात इसलिए सत्ते नहीं होती कि अदिकांस लोग उसे सत्ते मानते है और ना कोई बात इसलिए मत्या है कि बहुत कम लोग उसे मानते है अर्थ सर्व पत्थम परते व्यक्ति को मत परकट करने का अफसर मिलना चाहिए अभी व्यक्ति के बिना बास्तविक सत्ते का पता लगाना कठिन है कठिन होगा मेल का मत था कि यदि एक व्यक्ति के अंतरित संपून मानव जाती एक मत हो जाए तो भी मानव जाती के उस व्यक्ति के विचार के दमन का अधिकार नहीं जिस परकार से यदि यह व्यक्ति सर्व सत्ती संपन होता तो उसे सर्वगत मानव जाती के दमन का अधिकार नहीं होता सच्चे ज्यान की पुष्टी तथा विस्तार के लिए सभी परकार के विचारकों की चर्चा परी चर्चा तथा बाद विवाद की कसोटी पर परखना अवस्य है सथे तथा किसी विचारक के दमन से समाजी परगर्दिक अवरूधी हो जाती है अपनी अभी रूचिया विक्सित करने वह अपनी रूचियों के अनुसार कारे करने के सुतंता मिल के अनुसार परतिक व्यक्ति को अपनी रूचि के कारे करने के सुतंता होनी चाहिए मानव जीवन के दो पहलु है इसी के अनुरूप वेक्ति के कारियों को भी दो भागों में बाटा जा सकता है स्वरभ संबंदि परसंबंदी इसे कारिय केवल करता से संबंदित है इसे अन्य वेक्ति परभावित नहीं होती व्यक्ति को ऐसे कारे को करने की पून सुतंता होनी चाहिए जैसे अपनी इच्छा का भोजन करना वस्तर पहनना धुमरपान करना पंद कमरे में मिद्रापान करना अदि व्यक्ति गतकारों के सुतंता का अब हाव समाज के प्रगर्ति के तो खता बन जाता है स्वर्व संबंदी कारे को करने के लिए समाज द्वारा वैक्ति को अकेले छोड़ दिना चाहिए इन कारियों में राज्य हत्तसेप नहीं होना चाहिए पर संबंदी कारे वे हैं जिसका समाज क्या निये वैक्तियों पर परभाव पड़ता है ऐसे कारियों में राज्ये हत्य सेप कर सकता है क्योंकि यतपी वैक्ति के सुतनता अवसक है किन्तु उसके दुआरा दूसरों के सुतनता में बाधा डालना अनुचित है यदि वैक्ति समाज में आभध्र वैभार करे या अनैतिकता को पूरोसान देयत्वा समाजिक सत्ती को भंग करे तो राज्ये दौरा उसके कारे में अन्तरित अपना पूर्ण हैत करने वाले वैक्तिकत कारे भी राजय द्वारा पर्ति बांदित को सत्ते हैं जैसे आत्माहत्या का कारें संघटन बनाने के सितन्ता मानव जीवन के वीभिन पहलू है जिसके विकास के डिष्टी से वैक्ति वीभिन संघटो का निर्मान करता है जिस पर परकार वैक्ति देशों के प्रात्ति हितु राजयस्तितु में आया उसी परकार से समाजिक आर्थिक धार्मिक संस्क्रितिक आरिपक्सों के विकास हितु परिवार वैक्ति परिवार आर्थिक संधार्मिक संस्ताव वेकलब आदिकासर से होता है वेक्ति के वेक्तिगत के विकास के लिए ये भी आवसक है मील के अनुसर जिस समाज में ये स्वतंताय पूर्ण रूप से अत्वा बिना सर्थ परदान नहीं की जाती वेपूर्ण स्वतंतर समाज नहीं हो सकता परजा तंतर पर मील के विचार उदारवादी होने के नाते तथा सुतंता के परती गहरा लगा होने के कारण मील ने परजा तंतर का समथन किया मील लोग तंतर के बहुमत के सासन का पक्स ना लेकर परती निधे नात्मक सासन का समथन करता है इस संबंद में उसे अपने किर्थी परतिनीधी सासन में अपने विचार हितु किये है वे है परतियक्स परजातंत्र का समथन ना करके आप परतियक्स या परतिनीधी सासन का समथन करता है मील के अनुसाल लोगतंतर में संपूर्ण जनता या दिकांट्स लोग समय समय पर चुने गए परतिनी दियो द्वारा सासन का परचलन करते है मील ने बेथक के विचारों के आगे बढ़ावा तथा परजातंतर के नेतिक परक्स पर बल दिया माक्स वजन ने मील के परचातंतर के मोडल को विकास निये परजातंतर का नाम दिया परचातंतर के गुन मील के अनुसर सासन के जेश्ट परनाली वह नहीं है जो हत्या धिक कुसल हो अपित्तु है है जो नागरिक को राजनेतिक शिक्षा पड़ान करने में महत्रपुन भूमी का निबाती हो तथा सर्व धारन को नागरिक पदिकारों तथा कर्तवों का बोथ कराती हो पैजनता के गुणों तथा बुद्धी का विकास करने वाला हो ऐसा राज तंत्र कुलीन तंत्र में संभव नहीं यह परजा तंत्र में ही संभव है मिल परतिनीधी सासन का पस लेते हुए कहा कि राजनीतिक भग्य दारिता नैतिक जीवन के उत्थान के लिए भंजनिये तथा व्यक्ति की समताओं को पूर्ण विकास करने का समधन साधन है परजा तंत्र के दोस तथा उनका निवारन मील के अनुसार सासन का उतेस नागिकों की राजनीतिक सूझ भूज तथा सत्गुनों का विकास करना है अपित्तू परजा तंत्र में उत्पन दोसों के कारण कई बार ये संभव नहीं हो पाता इस संभन में उसे सच्चे तता जूटे परजा तंत्रों में अंतर करते हुए बताया है कि परजा तंत्र का अधार केवल संक्या नहीं ये डिष्टि कौन की परतिग व्यक्ति एक है ऐसा किसी भी व्यक्ति का महत्तव एक से अधिक नहीं है अनुसुचित है समाज में परतिग व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के सामने नहीं है बलकि गुद्दी विवेग वेगुनों के अधार पर व्यक्ति में अंतर है सच्चा प्रजा तंत्र समाज में विभिन्ता को सुविकार करता है और उसे महत्व देता है फिर मील के अनुसार एक अच्छी तता कुसर सरकार को इस बात का पून भी परियास करना चाहिए कि समाज जीवन में सचालन पर उसके सरवधिक बुद्धि मान सदसूर की बुद्धी तथा विचार सदाचार का परभाव पड़े मील ने निर्वाचन परतिवंदी ऐसे महत्व कुन सुझाव पस्तूत किये जिसे जिन से सासको का चुनाव अज्यानी तथा विविक हीन जनता के हातों में ना पड़ सके सुझाव मील ने परतिवंदी सासको के दोस्त के निवारन हितु कई सुझाव दी है एक वेक्ती एक वोट का विरोद मील के अनुसार मतदिकार का ऐसा महत्वपुन अदिकार जो सभी को नहीं दिया जा सकता परजयत अंत्र को सबसे बड़ा खत्रा अनपड़ व्यमुर्क लोगों से है तथा मतदिकार का आधार एक निस्सित सैक्सित योगता होनी चाहिए केवल मैसे हो जाने से ही कोई मत देने का अधिकारी नहीं हो जाता इस परकार मत अधिकार के संबन में मील संक्या के स्थान पर गुन को महत्व देते है मील ने बहुल मतदान का भी समथन किया उसके अनुसार विद्वान को मुर्क से अधिक बोड़ देने का अधिकार मिलना चाहिए पर तेक को कम से कम एक या अध्यादिक पांच मत देने का अधिकार उचित है फिर ने मील ने समाज को वर्ग में विभक्त कर यह सुचित किया कि किस वर्ग में कितने मत देने का अधिकार मिलना चाहिए अनुपादित परते निधी तव मीलने लोकतांत्रिक देशों में परचलिक समाज से बहुमत परनाली का विरोद किया है इस परती में जिस उम्मीदवार को सर्विधिक मत मिल जाए वही विजय माना जाता है जिसमें जनसंक्या का अनुपाद नहीं देखा जाता मील ने इस परिविर्टिक को अलोकतांत्रिक बताया है इसे टोमस हेलर द्वारा पस्ताविक नुपादित परते निधीतो परनाली का पाधन किया है उसका सुजाव है कि कुल मत दाताओ किस की संक्या के सधन की परते निधी संक्या को भाग दे कर मतों की ओस्त संक्या निकाल लेनी चाहिए तथा मतों की एक ऐसी संक्या निर्दारित कर देनी चाहिए जिसको परत करने के पसाद ही कोई परियासी संधस्त की सधिस्ता परत कर सके महिला मत अधिकार मत अधिकार परदान करने में लेकिक अधार पर भेदवाव नहीं होना चाहिए मील इस मत का खंडन करता है कि स्वैम प्राकर्तिक ने महिलाओ को दुर्बल वे बुद्धी हिन बनाया है तथा इसलिए वे है सर्वजानिक जीवन में भाग्यदारिता के योग नहीं यदि नारी तथा पुरुस में कोई अंतर है तो भी पुरुस की अपेकसा नारी को मत अधिकार का वसता अधिक है क्योंकि सारिक डिश्टी से पुरुस की तुलना में निर्बल होने के कारण उसे अपने सुरक्सा के लिए कानून तथा समाज पर निर्बल रहना पड़ता है कानून की अवल तभी उसके पक्स में हो सकता है जब कानून निर्मान तथा समाजिक वह वसताओ के निर्धान निर्धारन में उसकी से भागिता हो मतधिकार का अधार संपति मील ने मतधिकारों के संपति विसेयक योगता पर भी बल दिया उसके अनुसर जो सभा सदन कर लेती है वह के वर उन्हीं लोगों दौरा गटित होनी चाहिए जो कारों का भार वाहन करें कर नहीं देने वाले आप तैही होते हैं अंतुने सर्वजानिक विथित पर नेने लेने का कोई अधिकार नहीं होना चाहिए अंतु संपतिवान लोगों को मत अधिकार दिया जाना चाहिए अन्य सुजहाओ मील ने घुप्त मतदान करते हुए खुले मतदान का समथन किया वह सद किताना साई परते विद्यो पर अंकुस लगाने के दिश्टी से तथा कार्य भाल के विभाजन के दिश्टी से सदत की दूई सदनिये व्यवसत्ता को योगी मानता है उसके अनुसार कानू निर्मान का कार्य हनारी लोगों पर नहीं छोड़ देना छोड़ा जा सकता यह है एक विवेक पून कार्य है अन्त कानू निर्मान तथा करो कि निर्धान निर्धारन का निर्न्य सदन को विशेगो पर छोड़ देना चाहिये इंपस्ताव पर असे रद करना होना चाहिये उसका परमुक कार्य बाद विवाद नन या उसका कार्य सरकार पर दिये जाने का विद्रोही है वह इस्थानिय सो मासी संस्ताओं के विस्तार पर बल देता है तथा परते निदी सरकार से ही पर चले नहीं तो सक्त विरोधी दल का होना अवसक बताया है मिल बेथक के वक्सेत वसेक मतदिकार पर सासन पर परतेक जन्वादी नियंतरन तथा सदन के वार्षिक चुनाव जैसे सुधारों का पसधर नहीं है मुले कन मील के सुतनता संबंदी विचार पर वेक्तिवाद का मूल दर्सन है कि तुक गई अधिकार पर उसकी अलोचना की गई है अकेश्ट वर्क ने उसे खुखली सुतनता का मसीहा बताया है मील ने सुम संबंदी वेह पर संबंदी कार्यों में जो अंतर सुजाया है वेह आवेग्यानिक है हुख हाउस लोकसिजादी ने यह माना है कि अर्थ में वेक्ति का कोई ऐसा कार्य नहीं होता जिसका परभाव के अलूसी पर पड़े तता समाज के अन्य सदस्यों पर ना पड़े मिल के सुज़ता नकारात्मक है सकारात्मक नहीं उसके अनुसार मानव विकास के मार्ग में आने वाली वादहों को दूर करने का इस सुज़ता है वेह सुज़ता के कार छीतर को स्लीमित रखने के पक्स में है किन्तु मिल का सिद्धांत इस रूप से महत्पुन है कि वेह ऐसे छेतर की ओर भी संकेत करता है जहाराज्य तरकिस्तर का रहकर समाज के हित में सकारात्मक राज्य की भूमी का निभानी चाहिए मैकसी ने माना है कि मील के सतंता संबंदी अध्याय का राजनितिक सत्यक में जेश्ट इस्थान है मील के सतंता के दर्सन का वेक्तिवाद के विकास तथा उसकी उन्नती में गहरा योगदान है मील ने परजातंत्र के नेतिक पर अधिक बल दिया जेता पी मील द्वारा सुल जाए गए महिला मतदिकार था मतदिकार है तुस एकसित जोग्यता अधि परसासक परसासनिये है कि नतुव है अनुभाव जे जोग्यता को महत्व नहीं देता मील द्वारा पस्ताविक नुपादिक परते निधितु परनालियत अफ़ी लोग तंत्र के अधिक नुकूल है किन्तु यह जटिल है जटिल है और साधारन जनता के समझ से उपर है मील की बहुल मत दान की परनालि भी अभैवारिक है क्योंकि यह ते करना कठिन है कि उसे किसे कितने मत देने का दिका दिया जाए फिर भी मील ने परजातंत्र का सिधान्त जन साधारन की राजनितिक वह समाजिक से भागिता का पस्दर है वह परते निधिक्त सासन की अनेक तुटियों को दूर करना चाता है तथा सासन अधिकार के वल योग्य वैक्तियों को देने का समथन करता है क्या दोस्तों वीडियोग खतम हुआ इसका पारट थो जल् therapies इंक्वे कई आएगा रिडियों चैनल के करें थेंक्यों की दोस्तों कि आथ कि ale कि झाल